India और China के स्टैंड ऑफ की वजह से जो NATHU LA BORDER के ट्रेड पर इम्पैक्ट हुआ है उस बारे में जानेंगे हम इस वीडियो में। नमस्कार मेरे मित्रों, मेरा नाम है विशाल मडवी। आप फॉलो कर सकते हो मुझे INSTAGRAM पर MORNINGVIBES_S पर। मेरा TWITTER हैंडल है @VISHALMADHAVI11 और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल MORNING VIBES को, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल पाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल NATHU LA का लोकेशन देख लेते हैं हम लोग। ये हो गया NATHU LA का लोकेशन, यहाँ पर सिक्किम, यहाँ पर हो गया आपका भूटान और ये China का टेरिटरी है। और इसे वर्ल्ड का अमंग्स द टफेस्ट ट्रेड माना जाता है बिकॉज इसका हाइट है अराउंड 14,140 फीट। NATHU LA BORDER Himalayan mountain pass है जो कनेक्ट करता है सिक्किम और चुम्बी वैली जो तिबेटियन प्लेटू China का पार्ट है, इन दोनों को। इसके अलावा ये एक ओपन ट्रेडिंग बॉर्डर पोस्ट है India और China के बीच में। 3 ओपन ट्रेडिंग बॉर्डर मेजरली जो है वो है NATHU LA पास जो कि सिक्किम में स्थित है, शिपकी ला जो कि हिमाचल प्रदेश में स्थित है और लिपुलेख जो कि उत्तराखंड में स्थित है। NATHU LA पास को सील किया गया था आफ्टर 1962 Sino-Indian war और इसको रीओपन किया गया 2006 में to improve the trade relationship with China. अभी फिलहाल कोविड पेंडेमिक सिचुएशन चालू है, इस वजह से ऑलरेडी बहुत सारा ट्रेड लॉस हो चुका है। हमारा India का इकोनॉमी भी अराउंड 24% श्रिंक हो चुका है। अभी एट दिस मोमेंट सिक्किम के अराउंड 200 ट्रेडर्स को ऐसा डर लगा हुआ है कि जो एलएसी पे India और China के बीच में टेंशन चालू है, उस वजह से नेक्स्ट ईयर भी उनके ट्रेड पे इम्पैक्ट आएगा। जैसे मैंने आपको बताया at this moment Covid pandemic की वजह से वहां पर कोई भी ट्रेड नहीं हुआ है। Along with that this year जो ट्रेडिंग सीजन है वो ऑलमोस्ट खत्म होने को आ गया है, लेकिन अराउंड 200 ट्रेडर्स है सिक्किम के, उनका कहना है कि ये साल कुछ भी ट्रेड नहीं हो पाया है, उनका कोई भी अर्निंग नहीं हो पाया है। अलॉन्ग विद दैट India और China के बीच में जो टेंशन है वो एलएसी जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर है उस पर ऐसे ही बरकरार रहे तो नेक्स्ट ईयर ट्रेड भी नहीं हो पाएगा। मिस्टर भूटिया जो कि जनरल सेक्रेटरी है India और China borders traders welfare association के, उन्होंने कहा है कि वो खुद एक्सपोर्ट किया करते थे food grains, rice, maida and biscuits and in return वो खरीद कर लाते थे क्लोथ्स, शूज एंड हैंडीक्राफ्ट। उनका अराउंड एनुअल टर्नओवर हुआ करता था एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का 50 लाख रुपीस, जो कि इंपैक्टेड है this year. Beside this Sikkim के minister for industries and commerce B S Panji, उन्होंने उनके एक्सप्रेस किए हैं concerns for future trade through NATHU LA, because इस साल not even a single day trade हो पाया है वहां पर। अगले साल के ट्रेड को लेकर भी वो डायलेमा में है बिकॉज अभी India और China के जो बॉर्डर डिस्प्यूट है वो अभी पीक पर है।
पंजी ने एक और चीज़ कही, उन्होंने कहा कि ये ट्रेड सस्पेंड किया गया था मार्च में बिकॉज़ हमें डर लगा हुआ था कि कोविड पेंडेमिक का आउटब्रेक होने वाला है, तो हमने रिक्वेस्ट की थी सेंट्रल गवर्नमेंट को to suspend the trade, to stop the spread of corona virus. इसके अलावा कैलाश मानसरोवर यात्रा जो कि स्टार्ट हुई थी सिक्किम से कुछ सालों पहले, वो भी इस साल सस्पेंड की गई है। एक और चीज एडिशनल आपको बताना चाहूंगा, ये old silk route Nathula pass reopen हुआ था, जो मैंने आपको बताया जुलाई 2006 में, ये इम्प्रूव करने के लिए ओपन हुआ था।
India and China relationship.
इसके अलावा हम लोग एक और टॉपिक के ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। आपको पता होगा कि डोकलाम प्लाटू के ऊपर भी हमारा China के साथ स्टैंड ऑफ हो चुका है। 2017 में वो बहुत ही ज़्यादा फ्लैश पॉइंट पे आ गया था, जो हॉस्टिलिटी बहुत ज़्यादा क्रिएट हो गई थी। उस वजह से क्या हुआ था, ट्रेड ड्रॉप हो गया था अराउंड 90% तक। India का एक्सपोर्ट हो गया था अराउंड 7.83 करोड़ और इंपोर्ट रह गया था ओनली 1.02 करोड़। जो कस्टम ऑफिशियल है सराथांग चेक पोस्ट के, उन्होंने कहा था कि ये जो ट्रेड हो रहा था वो कंप्लीटली सस्पेंड कर दिया गया था डोकलाम स्टैंड ऑफ के बाद अराउंड जून टू अगस्त तक। तो डोकलाम प्लेटू का हम लोग लोकेशन देख लेते हैं, ये अराउंड 56 किलोमीटर अवे है फ्रॉम NATHU LA पास। इसके अलावा एक China स्ट्रैटेजी यूज करता है, उस बारे में मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। फॉर एग्जाम्पल ये हो गया आपका बॉर्डर, ये हो गया नो मैंस लैंड, ये हो गया China, यहाँ पर हो गया India. अभी यहाँ पर ना China की फौज रह सकती है ना India की फौज रह सकती है। वो China क्या करेगा, धीरे धीरे आएगा यहाँ पर रोड डेवलपमेंट का काम करेगा। इफ इन केस हमने पूछा तो वो कहेगा कि हम तो हमारे एरिया में रोड डेवलप कर रहे हैं। सडनली एक दिन यहाँ पर आके आर्मी को बिठा देगा। उसके वजह से क्या होगा कि उसका नो मैंस लैंड ये एक्सपांड हो गया, आगे चला गया। इसको कहते हैं boiling the frog strategy. Boiling the frog strategy इसके लिए कहा जाता है, फॉर एग्जाम्पल अगर हमने पानी लिया और उसमें गर्म पानी में अगर फ्रॉग को डाला तो वो सडनली कूद के बाहर आ जाएगा फ्रॉग। बट अगर उसको ठंडे पानी में डाला और धीरे धीरे फ्लेम पे गर्म करने लगे पानी को, तो फ्रॉग को जब तक पता चलता है कि पानी गर्म हो चुका है तो तब तक बाहर निकलने के लायक नहीं रहता। Similar kind of strategy use करता है China border expansion के लिए। आपको बताना चाहूँगा ट्रेड, अ, जो डिस्प्यूट हो गया था डोकलाम के बाद फिर से रिजम्पशन हो गया था। जो रिजम हो गया था वो 2018 में हो गया था। उसके बाद ट्रेड एक्सपोर्ट जो हमारा इंक्रीज हो गया था 52 करोड़ तक और इंपोर्ट 3.23 करोड़ तक आ गया था। 2019 में ये ट्रेड फिर से डिक्लाइन हो गया because of the poor road condition, क्योंकि यहाँ पे जो रोड्स की हालत है वो बहुत ही ज़्यादा खस्ता हाल है। वहाँ के ट्रेडर्स का कहना है कि वहाँ पे कुछ स्ट्रेचेस ऐसे हैं और बहुत स्लिपरी है कि एक्सीडेंट प्रोन हो चुके हैं। सो यहाँ पर डेवलपमेंट होने की भी ज़रूरत है।
अगर मैं मेरा ओपिनियन दूं तो border tensions are never good for the health of the trade और इकोनॉमी के हेल्थ के लिए भी अच्छे नहीं होते। गवर्नमेंट को एक्चुअली फाइंड आउट करने चाहिए solutions to improve trade and improve the relationship of our neighbours, because hostility बहुत ज़्यादा हो चुकी है एट दिस मोमेंट हमारे नेबरिंग कंट्री के साथ, which is not good for the health of the country and the economy. अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल MORNING VIBES को और शेयर कीजिएगा video to spread the knowledge. Along with that bell icon को क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपको नेशनल इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस की न्यूज़ में हमेशा देता रहूं। और अगर आपकी कोई स्पेसिफिक डिमांड है कि किसी टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊं तो कमेंट करके मुझे बताइएगा। और stay motivated and stay updated मेरे दोस्तों। Have a nice day.